Hello everyone, this is Nitasha Chaturvedi and welcome to all on our YouTube channel that is Easy Learning 247। और जैसा कि आपको पता है मैं UP Police Computer Operator की प्रिपरेशन करा रही हूँ। लास्ट क्लासेस में मैं आपको 150 क्वेश्चंस करा चुकी हूँ। जिन लोगों ने लास्ट वीडियोस नहीं देखे हैं, वीडियोस का लिंक आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। वीडियोस अभी तक सारी करा चुकी हूँ जो भी UP Police Computer Operator के एग्ज़ाम से मोस्ट इम्पोर्टेंट हमारे एग्ज़ाम का सिलेबस है, अप टू द मार्क आपकी सारी चीज़ें मैं करा रही हूँ, जैसे कि आपके previous year questions paper, syllabus, topics, lectures और जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो सारे। तो डे बाय डे मैं आपको सारी वीडियोस दे रही हूँ, पर डे क्लासेस हो रही हैं। तो आप लोग अभी तक अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और bell icon पर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको latest update मिलते रहे। लास्ट क्लासेस में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 150 तक कर लिए थे, तो आज की क्लास में हम लोग आफ्टर 151 से क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। 150 के बाद के जो बाकी के रेस्ट ऑफ क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियसली एग्जाम में पूछे जा चुके हैं या UP Police Computer Operator के रिगार्डिंग किसी और एग्जाम में आ चुके हैं, लाइक किसी ऑपरेटर के एग्जाम में या उससे रिलेटेड किसी एग्जाम्स में, ये क्वेश्चंस मैंने सारे वहाँ से लिए हैं। और जो क्वेश्चन मुझे लगता है कि इस बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, कुछ वो क्वेश्चंस भी मैंने इस सीरीज़ में शामिल किए हैं। ये 500 क्वेश्चन की सीरीज़ है जिसमें बहुत ज़्यादा सर्च कर करके बहुत सारी जगह से क्वेश्चन कलेक्ट किए गए हैं। तो वीडियो को प्लीज़ देखिए, आपके एग्जाम से रिलेटेड ये सारे क्वेश्चंस हैं जो आपके लिए हेल्पफुल होने वाले हैं। सो, हम लोग स्टार्ट करते हैं अच्छी क्लास। तो क्वेश्चन नंबर 151 की तरफ चलते हैं। इसमें बोल रहा है कि कंप्लीट फॉर्म बतानी है ई मित्रा। तो ई मित्र की जो कंप्लीट फॉर्म है ये गवर्नमेंट का एक पोर्टल है, तो इसकी फुल फॉर्म है एम्प्लॉयर मित्रा, इमरजेंसी मित्रा, इलेक्ट्रॉनिक मित्र। तो इसका मतलब है इलेक्ट्रॉनिक मित्र। ये क्या करता है, जैसे हम लोग ऑनलाइन बर्थ सर्टिफिकेट बनवाना है, डेथ सर्टिफिकेट बनवाना है, या कार, राशन कार्ड बनाना है, या कास्ट सर्टिफिकेट है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, आपका एड्रेस वेरिफिकेशन कार्ड, कोई भी इस तरीके का गवर्नमेंट से रिलेटेड जो काम है वो आपके लिए ई मित्र करेगा। ये ई मित्र एक गवर्नमेंट का पोर्टल है, दैट इज इलेक्ट्रॉनिक मित्र, इसकी फुल फॉर्म है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 152 में क्या बोल रहा है, according to the IT act which of the following section prohibits the publication of obscene material. यानी IT, कौन से IT act के अंतर्गत किस सेक्शन में, किस IT act के किस सेक्शन में जो हम लोग ऑनलाइन ऑब्सेंस मटेरियल पब्लिश करते हैं उस पर रोक लगाने के लिए ये सेक्शन बना। यानी IT act के अंतर्गत एक सेक्शन बना जिसके अंतर्गत जैसे आप सोशल मीडिया पर, फेसबुक पर, Instagram पर, यूट्यूब पर कोई भी ऑब्सेंस मटेरियल अपलोड करते हैं तो उसको रोकने के लिए गवर्नमेंट ने एक सेक्शन बनाया जिसका जो सेक्शन है सेक्शन नंबर 66। तो आईटी एक्ट के अंतर्गत सेक्शन 66 एक लागू किया गया। इस सेक्शन 66 में ये बोलता है कि जो भी आप अगर, अ, सोशल मीडिया पर किसी भी वेबसाइट पर एक ऑब्सेंस मटेरियल अपलोड करते हैं या उसको आप प्रचार प्रसार करते हैं तो उसको रोकने के लिए, ताकि चीज़ें बहुत ज़्यादा वायरल ना हो और लोग उन चीज़ों को रोक सकें, तो उसके लिए सेक्शन 66 तैयार किया गया जिससे कि ऑब्सेंस मटेरियल को रोका जा सके। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 153 की तरफ चलते हैं। इसमें आईआरसीटीसी की कंप्लीट फुल फॉर्म पूछी है। आईआरसीटीसी गवर्नमेंट की एक वेबसाइट है जिसके थ्रू हम लोग, आपने सभी ने यूज़ की होगी। ये ऐप भी है जिसके जरिए हम रेलवे का रिजर्वेशन करते हैं, लेकिन इसकी जो फुल फॉर्म है, इसकी जो फुल फॉर्म है Indian railway catering and tourism corporation. मतलब हम लोग इसमें सिर्फ, अ, टिकट नहीं करते, इसमें बाकी, अ, जो टूरिंग हम लोग फ्लाइट की टिकट्स भी बुक कर लेते हैं आईआरसीटीसी की जगह। तो आईएस, अ, बस की टिकट, ट्रेन की टिकट, सब लोग इसको इंडियन रेलवे के नाम से जानते हैं, बट इसमें आप फ्लाइट्स की टिकट भी बुक करते हैं। तो Indian railway catering and tourism corporation, इसमें आप लोग कैटरिंग वगैरह, खाना वगैरह ऑर्डर कर सकते हैं ट्रेन में बैठे बैठे इस वेबसाइट के जरिए। रूम बुकिंग भी कर सकते हैं इस वेबसाइट के जरिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, what does the comment give all the cell entity show the screen. आप किसी भी स्क्रीन में आपको कोई भी सेल शो हो रहा है, मतलब जैसे किसी की पोस्ट है उसके नीचे आप क्या कमेंट करते हैं, तो उसके नीचे आप क्या करते हैं, उसके नीचे आप कमेंट करते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए। अगला, what, what is the purpose of e public distribution system. E public distribution system का जो मतलब है, पर्पस है, वो क्या है? तो ई पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन का पर्पस है food grains to poor at low rate. ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है, एक सेकेंड, इसका मतलब, इसका काम है providing food grains to the poor at low rate. जो गरीब लोग हैं उनको खाना सस्ते दामों में, फूड ग्रेन, उनको अनाज प्रोवाइड कराना, इसका मतलब है ई पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का मतलब ये है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। A strong password should be, किसी भी वेबसाइट पर किसी भी जगह आप पासवर्ड लगाते हो तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड कैसा होता है? स्ट्रॉन्ग पासवर्ड को बोला गया है कि वो एटलीस्ट 8 करेक्टर या 8 वर्ड्स का होना चाहिए, जिसमें कि लेटर्स, नंबर्स और कुछ स्पेशल सिंबल इस तरीके से होने चाहिए। तो यानी 8 वर्ड्स का वो होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, how is the resolution of the screen show. तो जो स्क्रीन का रिजोल्यूशन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं पिक्सल पर इंच। ठीक है, स्क्रीन का रिजोल्यूशन होता है, आपने, अ, फोटोज वगैरह में देखा होगा, जब आप कैमरे से फोटोज क्लिक करते हैं तो आप क्या देखते हैं, आप लोग देखते हैं कितने पिक्सल का कैमरा है, तो पिक्सल पर इंच होता है। जो स्क्रीन, स्क्रीन का रिजोल्यूशन होता है उसको हम पिक्सल पर इंच बोलते हैं।
क्लियर। अगला क्वेश्चन नंबर 158 की तरफ चलते हैं। इसमें वो पूछ रहा है which of the following is not an image graphic file format. इसमें से कौन सा इमेज और फाइल, फाइल का फॉर्मेट नहीं है। देखो पीएनजी आपने सुना होगा, इमेज का ग्राफिक फाइल का फॉर्मेट होता है। जीआईएफ सबने सुना होगा, graphic graphic image format. BMP सबने सुना होगा, लेकिन जीआई किसी ने नहीं सुना होगा। जीआई एक टैग होता है ना कि जीआई इमेज ग्राफिक फाइल के लिए कोई फॉर्मेट होता है। क्वेश्चन नंबर 159 की तरफ चलते हैं। Which of the following is not an advance slide slide show. इसमें से कौन सी की है जो स्लाइड के लिए यूज नहीं की जाती, यानी अब जब हम अपनी प्रेजेंटेशन में स्लाइड शो करते हैं तो कौन सी की इसमें से यूज नहीं की जाती है पूछ रहा है। देखो एंटर की जब हमें आ, कोई भी स्लाइड प्रेजेंटेशन पे लगानी हो हम एंटर की को लगा सकते हैं, स्पेस बार लगा देते हैं, मॉनिटर माउस का कोई भी बटन प्रेस कर देते हैं, लेकिन एस्केप की का यूज नहीं की करते। एस्केप की वो है जो फंक्शन की के बगल में दी जाती है। इसका जब आप आ, अपनी प्रेजेंटेशंस को हटाते हो यानी वापस से उस स्क्रीन पर जाते हो तो उसके लिए आप एस्केप की का यूज करते हो, पर स्लाइड्स को एंटर करने के लिए, स्लाइड शो के लिए एस्केप की का यूज नहीं करते। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 160 की तरफ चलते हैं। Access social media for a computer using the format. इसमें से सोशल मीडिया के लिए मतलब इसमें कौन कौन सी ऐसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे डॉक्यूमेंट, एक्सेल, ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तो नहीं है। यहाँ पे यूट्यूब है, गूगल प्ले, आउटलुक आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म तो नहीं है, आउटलुक एक सर्च इंजन है। उसके अलावा Facebook, Instagram, Twitter, these all are social media website, social media platform. तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर 161 की तरफ चलते हैं। Which of the following is the conjunction of with another key to perform, which of the which key is used to conjunction with another key to perform a specific task. इसमें से कौन सी ऐसी की है जिसको प्रेस करने से हम जिसको दूसरी की के साथ प्रेस करते हैं तो दूसरा टास्क, स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म हो जाता है। जैसे कंट्रोल की, अगर आप कंट्रोल की को किसी भी दूसरी की के साथ, अगर आप कंट्रोल की को, एक सेकेंड, अगर आप कंट्रोल की को किसी भी दूसरी की के साथ प्रेस करते हैं तो आपका स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म हो जाता है। जैसे आपने कंट्रोल प्लस एस दबाया तो सेव हो जाएगा। एक सेकेंड, कुछ प्रॉब्लम आ रही है, सेव हो जाएगा। उसके अलावा कंट्रोल प्लस वी दबाया है तो पेस्ट हो जाएगा, कंट्रोल प्लस सी है तो कॉपी हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा कंट्रोल प्लस एफ है तो फाइंड आ जाएगा, और कंट्रोल प्लस ओ है तो ओपन हो जाएगा, कंट्रोल प्लस एन है तो न्यू हो जाएगा, कंट्रोल प्लस आई है तो इटैलिक, कंट्रोल प्लस बी है तो बोल्ड। इस तरीके से आप ये कुछ कंट्रोल प्लस वी, वी के लिए यूज करते हैं, कट के लिए। अगर अंडरलाइन करनी है तो कंट्रोल प्लस यू। तो इस तरीके से ये शॉर्टकट कीज होती हैं जो कि हम स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करने के लिए यूज करते हैं। तो कंट्रोल एक ऐसी की है, अगर हमने कंट्रोल के संग कोई भी एक स्पेसिफिक की प्रेस करी है तो हमारे स्पेसिफिक टास्क परफॉर्म होते हैं। I hope you all are clear very well. ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 162 बोल रहा है फुल फॉर्म ऑफ यूएसबी। तो यूएसबी की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है? यूएसबी की फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सल सीरियल बस। देखो आपने सुना होगा यूएसबी हम केबल यूएसबी पोर्ट यूज करते हैं, तो यूएसबी का मतलब होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। इसके जरिए हम बहुत सारी, आपने यूएसबी केबल के थ्रू पेन ड्राइव कनेक्ट करते हो, आप एसएसडी कार्ड्स वगैरह कनेक्ट करते हो, तो यूएसबी केबल्स होती हैं जो केबल यूनिवर्सल सीरियल बस होती है जो दूसरी डिवाइसेस को अटैच करने के लिए यूज की जाती हैं। तो यूनिवर्स इसमें हम एडेप्टर अटैच करते हैं, पेन ड्राइव्स अटैच करते हैं, तो यूएसबी केबल के जरिए हम दूसरी डिवाइसेस को कनेक्ट करते हैं। तो यूएसबी की फुल फॉर्म होती है यूनिवर्सल सीरियल बस। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 163, which of the which which type of computer is used to study earthquake. Earthquake को स्टडी करने के लिए किस तरीके के कंप्यूटर का यूज किया जाता है? सुपर कंप्यूटर। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, व्हाट इज ड्रोन। अब ड्रोन क्या है? ये एक तरह से रोबोट है। क्या है? रोबोट। ये अननेम्ड एयरक्राफ्ट, ठीक है, अनमैन्ड एयरक्राफ्ट मतलब ये एक ऐसा अनमैन्ड एयरक्राफ्ट है जो एयर में वर्क करता है। ये एक रोबोट है जो बहुत सारे कामों में यूज किया जाता है। फोटोशूट्स वगैरह कराने के लिए भी हम ड्रोन्स वगैरह का यूज करते हैं। तो बहुत सारे वर्क्स के लिए हम ये जीपीएस वगैरह के लिए ड्रोन्स का यूज करते हैं। तो इसका मतलब होता है एन अनमैन्ड एरियल व्हीकल, या फिर एयर, एरियल व्हीकल की जगह यहाँ पर एयरक्राफ्ट भी आ सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है question number 165, e Mitra through a web web portal, which what are the services of e Mitra. E Mitra की सर्विसेज वेब पोर्टल पर क्या है? तो ई मित्र की जो सर्विसेज हैं वो हैं payment of electricity, water bill को पेमेंट करना, हमारे डोमिसाइल सर्टिफिकेट अप्लाई करना, ओरिजिनल रेजिडेंस सर्टिफिकेट अप्लाई करना। अभी मैंने जैसे बताया था ई, ई मित्र का जो काम होता है वो होता है जैसे डेथ सर्टिफिकेट, बर्थ सर्टिफिकेट, उसके अलावा लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस, आपका पासपोर्ट, बिल पेमेंट करना ऑनलाइन, ये सारा ई मित्र का काम है। ये गवर्नमेंट का पोर्टल है जिसके थ्रू आप ये सारे ऑनलाइन काम कर सकते हैं।
166 की तरफ चलते हैं। 166 क्या बोल रहा है? 166 बोल रहा है which of the following screen lock is available on Android device. Android device में किस तरीके के स्क्रीन लॉक अवेलेबल होते हैं? पैटर्न, पिन, पासवर्ड, ये सारे ही अवेलेबल होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है मोक, एम डबल ओ सी, इसकी फुल फॉर्म पूछ रहा है, ये क्या होता है? ये होता है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्स। जो हम ऑनलाइन एजुकेशन करते हैं, डिस्टेंस लर्निंग से कोर्सेज करते हैं, फ्री एंड ओपन सोर्स जो कोर्सेज करते हैं या फिर पेड ओपन सोर्स कोर्सेज करते हैं, ऑनलाइन, ऑनलाइन के माध्यम से जब हम पढ़ाई करते हैं, ऑनलाइन के माध्यम से जब हम ओपन कोर्सेज करते हैं, तो उसके लिए एक संस्था है जिसका नाम है मोक, जिसकी फुल फॉर्म है मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, जो कि हमें, जिसके जरिए हम कोर्सेज ऑनलाइन करते हैं, जैसे डिग्री भी ले लेते हैं डिस्टेंस लर्निंग वगैरह से, तो ऑनलाइन ये सारे काम हम करते हैं। बहुत सारी ऐसी संस्थाएँ जो हमें ऑनलाइन कोर्सेज प्रोवाइड करती हैं, जो कि मॉक का काम करती हैं, मैसिव और ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। ठीक है, अगला 168 की तरफ चलते हैं। Which of the following is not and same as the other three. इसमें से कौन सा तीन सेम है और एक अलग है? MAC address, hardware address, physical address, IP address. तो इसमें से कौन सा अलग है? तो देखो MAC address, hardware address, physical address एक ही बात है, आईपी एड्रेस अलग बात है। ठीक है, तो जो हमारी डिवाइसेस के हार्डवेयर एड्रेस होता है, मैक एड्रेस होता है, फिजिकल एड्रेस होता है, वो अलग बात है, आईपी एड्रेस अलग बात है, क्योंकि आईपी एड्रेस हर एक वेबसाइट का, ये नेटवर्किंग की बात हो गई है, इंटरनेट प्रोटोकॉल, आईपी का मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल। तो नेट, जब नेटवर्क की बात होती है, इंटरनेट की बात होती है, वेबसाइट के एड्रेस की बात होती है, तो आईपी एड्रेस, और बाकी जो नॉर्मल डिवाइसेस हैं, हार्डवेयर डिवाइसेस, उनका मैक एड्रेस, हार्डवेयर एड्रेस और फिजिकल एड्रेस होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर 169 की तरफ चलते हैं। A new laptop has been designed that weightless. आज के टाइम के जो लैपटॉप डिजाइन हो रहे हैं वो कैसे हो रहे हैं? Weightless, smaller size, power use less power, power बिजली कम खर्च करना, प्रीवियस लैपटॉप मॉडल के कंपैरिजन। पुराने जमाने के जो लैपटॉप होते थे बहुत सारी बिजली लेते थे चार्जिंग के लिए और बहुत भारी होते थे और उसके अलावा साइज में काफ़ी बड़े होते थे। बट आजकल के नए ज़माने के जो लैपटॉप आ रहे हैं, मॉडर्न लैपटॉप, वो वेट लेस होते हैं, स्मॉलर होते हैं, पावर को कम लेते हैं। तो इसमें एक नई टेक्निक यूज होती है हमारी स्टोरिंग के लिए कि पुराने लैपटॉप्स में आपको याद होगा हम लोग क्या यूज करते थे, हार्ड डिस्क। बट आज के नए लैपटॉप में हम लोग हार्ड डिस्क के कंपैरेटिवली क्या यूज करने लगे हैं, एसएसडी। ये क्या होता है, solid state drive, solid state hard drive. Hard disk के ही कंपैरेटिवली हम यूज करते हैं, पर ये क्या है, स्मॉल इन साइज होता है और फास्ट होता है, फास्टली वर्क करता है। और इसमें इस पे इसमें क्या होता है, जैसे कि हार्ड डिस्क में क्या होता था कि आपके इस तरीके से जैसे चार, एक दो तीन चार स्पेसेस है। अब किसी पर्टिकुलर किसी का नाम है राम, ठीक है, अब ये यूज तो कर लेगा चारों, और जबकि नाम क्या है, राम, तो एक खाली होना चाहिए ना, तो ये जल्दी फ्री नहीं कर पाता, हमको रिलीजिंग में टाइम लगता है। पर जो सॉलिड स्टेट ड्राइव क्या करता है कि जितने का नाम है उतने को सेव करेगा, बाकी एक को फ्री कर देगा। तो ये इस ओ, हमारे स्पेस को रिलीज जल्दी कर देता है, तो स्पेस हमारा ज्यादा बचता है, हम चीजों को ज्यादा स्टोर कर पाते हैं, क्योंकि ये बाकी स्पेस को फ्री कर देता है कि भाई आपको एग्जाम्पल के तौर पर एक रियल लाइफ एग्जाम्पल से हम जोड़ते हैं इसको कि अगर आपको फॉर एग्जाम्पल किसी भी व्यक्ति को चार रोटी की भूख है तो वो चार रोटी ही खाएगा, बाकी आपके घर में दस अवेलेबल है तो वो दस को यूज नहीं करेगा। पर कुछ कुछ लोग ऐसे होते हैं कि खाएँगे भले ही चार लेकिन रख लेंगे दस, मतलब जितने की भूख है वो नहीं, वो सब कुछ जितना है पूरा का पूरा उनको मिलना चाहिए। तो जो हार्ड डिस्क है वो इस, इस टेक्निक पर वर्क करती थी कि सब कुछ उसी को मिल जाए, वो दूसरे को उसके उसको आपने चार दिए हैं, दस दिया है स्पेस, तो वो दसों को यूज कर लेगी, अब चाहे वो यूज करे नहीं करे, अपने पास रखे, कुछ भी करे। लेकिन जो एसएसडी है वो कहती है कि भाई अगर मुझे तीन रोटी की भूख है तो मैं तीन ही खाऊँगी, बाकी सबको रिलीज कर दूँगी। तो एसएसडी इस तरीके से वर्क करती है। ये आप रियल लाइफ एग्जांपल से जोड़ के चीजों को ज्यादा अच्छे से क्लियर समझ सकते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। 170 क्या है, to delete a sentence from a document you should following. ठीक है, आपको किसी को किसी भी चीज को डिलीट करना है तो आप कैसे करेंगे, उसको हाईलाइट करेंगे और डिलीट कर देंगे। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो गया। यहाँ पर हमारे 170 यानी 170 क्वेश्चन पूरे कंप्लीट हो जाते हैं और आई होप आप सबको ये चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हुई हैं। कोई भी डाउट है कमेंट सेशन में पूछ लीजिएगा, I will always with you, मैं आपकी बात आपकी कमेंट्स का रिप्लाई जरूर दूँगी। और अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए good bye and have a nice day.